दोस्तो एक कलाकार अपनी मनो कलपना और मनो सक्ति की बल्बूते एक निर्जीव कैन्वास को रंगों के थुरू एक सजीव पेंटिंग का स्वरूप देता है और वहीं चित्रकला और पेंटिंग उस महान कलाकार को पुरे बिश्व में एक अलगी खाती परदान करती हैं आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसा ही महान पेंटर के बारे में जिनोंने भारत में ही नहीं बल्कि पुरे बिश्व में एक अलग शाफी प्राप्त की हम बात करने वाले हैं भारत के महान पेंटर M.F. हुसेन यानिकी मगबूल पिदा हुसेन के बारे में इनको भारत का पिकासो भी कहा जाता है इनका जन 17 सितंबर 1915 में महारास्ट के पंधारपुर में हुआ था इनकी पेंटिंग्स ने इन्हें पुरेबिस में एक महान कलाकार का दर्जा दिलाया तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं इनकी टॉप 10 पेंटिंग्स के बारे में अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो रेट कलर के सब्सक्राइब के बटन को जरूर दबाएं और साथ लगे हुए बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें क्यूंकि इसी तरह की इन्फर्मेटिव वीडियोज हम आप तक लगातार पहुँचाते रहेंगे और बने रहे हमारे साथ अंते तक मैं हूँ लखन सिंग्स और आप देख रहे हैं लखनार्ट गैलरी अब हम बात करेंगे इनकी कुछ खास पेंटिंग्स के बारे में जिनके कारण इन्हें भारत में ही नहीं बलकि पूरे विश्व में ख्याती प्राप्त हुई और साथ ही साथ इन्हीं पेंटिंग्स की बज़े से इन्हें कई बार बिवादों में भी आना पड़ा M.F. हुसेन की टॉप 10 पेंटिंग की सीरीज में सब से पहले हम बात करेंगे मदर टेरिसा की तिरिमूर्थी पेंटिंग के बारे में मदर टेरिसा ने देश के लिए जो महान काम किये उससे कलाकार काफी आकरसित हुए और उन्होंने मदर टेरिसा को समर्पित पेंटिंग्स बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी वहीं हुसेन ने अपनी एक यात्रा में मदर टेरिसा को कलकत्ता में देखा जहां वह बिमार बच्चों और बुड़े बेसहाई लोगों के लिए हर कोसिस परियास कर रही थी उनके लिए प्रात्ना कर रही थी हुसेन उनके ब्यक्तित्तों से काफी प्रभावित हुए थे और उनकी पेंटिंग बनाने के लिए संकल्प ले चुके थे हुसेन ने अपनी इस पेंटिंग में मदर टेरिसा को त्रिमूर्ती के रूप में दरसाया है जहां मदर टेरिसा के ब्यक्तित्तों को बखू भी चित्रित किया गया है आप इस चित्र में देख सकते हैं कि मदर टेरिसा को बच्चों, जानवरों वा असहाई लोगों को सहारा देते हुए उनकी देग्रित करते हुए दरसाया गया है मदर्टेरिसा की तिरिमूर्थी पेंटिंग की कीमत 3,20,000 डॉलर से उपर बताया जाता है अब हम बात करेंगे M.F. हुसेन की होस पेंटिंग के बारे में कलाकार M.F. हुसेन के एवल परदियस के बारे में ही नहीं बलकि जानूरों के परति लगाव के कारण उनकी पेंटिंग्स बनाने में भी काफ़ी दिल्चस्पी लेते थे जिन में उनके पसंदिदा थे घोडे M.F. हुसेन की अधिकांस पेंटिंग में घोडों के परति उनका लगाव बखु भी देखा जा सकता है हुसेन की अधिकांस पेंटिंग इसमें इस्तेमाल हुए रंगों की पसंद के कारण सबका ध्याना कसित करती है यहां पेंटिंग निलामी में 1.3 करोड रुपे की कीमत पर बेची गई यहां पेंटिंग दे हॉर्स डाट लुक बैक नाम से लोग पिरिय हुई अब हम बात करेंगे M.F. हुसेन की माधुरी दिक्सित पेंटिंग के बारे में माधुरी दिक्सित उन्चंद अभिनेत्रियों में से एक थी जिन्होंने अपनी सैली और व्यक्तित्त से कलाकार को परभायत किया कि कलाकार ने उन्हें अपने कैनवास पर चित्रित करने का फैसला किया उन्होंने अभिनेत्रि की कई छबियां बनाई जिन्होंने अभिनेत्रि की सुन्दर्ता को बहतरीन तरीके से दर्शाया M.F. हुसेन माधुरी दिक्सित पेंटिंग भी उन कुछ में से एक थी जिसे आलोचना और बिवादों के बराबर सराहना मिली सीर्स दस की सूची में M.F. हुसेन की एक पेंटिंग दी पपेट डांसर भी है बहुत से लोगों को इस तर्थ के बारे में पता नहीं होगा कि कलाकार को खिलोनों के लिए बड़े पेमाने पर प्यार था और इस तरह उसने कभी भी अपने चित्रों में उनके लिए अपने हमेशा की प्यार को चित्रित करने का आउसर नहीं छोड़ा पेंटिंग में महिला, घोड़ा, निर्थक, योध्धा आदी जैसे कई तत्तु थे जिसने पेंटिंग को पूरी दुनिया में लोगपरी बना दिया निलामी के दौरान यहां पेंटिंग 1.5 करोड में बेची गई M.F. हुसेन की अगली पेंटिंग है बैटल ओफ गंगा एंजमुना उन सभी के लिए जिनों ने इस पेंटिंग के महत्त को नहीं समझा पेंटिंग ने सही और गलत के बीच नियमित युद्ध का परदरसन दिखाया गया है हमारे डैनिक जीवन में भी हम लगातार सही और गलत बिकल्पों के बीच दुविधा का सामना करते हैं M.F. हुसेन पेंटिंग में एक ही भावना थी इस पेंटिंग में उन्होंने विभिन परकार के रंगों का उप्योग किया है जैसे की गहरे और चमकीले रंग जो विसुद्ध रूप से सही और गलत चीजों के बीच की लड़ाई का चितरण करते हैं इस पेंटिंग को विस्ट में काफी सराहना मिली और कृष्टी में निलामी के दौरान इसे 9 करोड में बेचा गया हुसेन वह कलकार थे जिन्होंने कभी भी अपने काम में वास्तविक्ता को चितरण करने का डर नहीं जताया चाहे उन्हें कितनी भी आलोचना और बिवाद मिले यहां पेंटिंग थियेटर कलकार सबदर हासमी पर चितरण की गई थी इस पेंटिंग को हुसेन के बिवादस्पत चितरों में भी गिना जाता है लेकिन यहां अभी भी दर्सकों से कुछ बड़ी मात्रा में सराहना प्राप्त करने में काम्याब रही कौलकत्ता की निलामी में यहां पेंटिंग 4.4 करोड में बेची गई थी हिंदु देवी देवतों पर कलाकाट द्वारा बनाएगी पेंटिंग की तरह M.F. हुसेन द्वारा की गई सरस्पती पेंटिंग बिवादों की सूजी में सीस पर थी कई लोगों ने दावा किया कि कलाकाट ने हिंदु देवतों को निसाना बनाया और मुस्लिम लोगों पर कुछ नहीं बनाया पेंटिंग में इस्तेमाल की गई छवियां कई लोगों द्वारा अपत्ति जनक बताया गया क्योंकि इसमें देवी सरस्पती की नग्न प्रस्थुती ने कई हिंदु अनुआईयों को बहुत नाकारात्मक तरीके से आकरस्यत किया और कलाकार के काम का बड़ा बिरोद किया M.F. हुसेन की एक और बिवादस पत पेंटिंग आती है भारत माता पेंटिंग बाई M.F. हुसेन चित्र में भारती मांचित्र को नग्न महिला के साथ साथ कई अन्य प्रोमो के रूप में दिखाया गया है पेंटिंग की प्रस्थुती को सायद ही किसी ने सुईकार किया और इसे दुनिया भर में आलोचना मिली कलाकार ने लाल और निले जैसे गहरे रंगों का उब्योग करके भारती मांचित्र की कठिनाईयों को चित्रित किया लेकिन यह नग्न महिला के रूप में जो निर्माड किया उसी ने सभी का ध्यान आकरसित किया और वह भी गलत कारणों से M.F. Hussain की अगली पेंटिंग है किरिष्णा पेंटिंग इसमें कलाकार ने किष्ण हिंदु भगवान को दर्साय है जिसमें कलाकार ने विभिन रंगों और सैली के उप्योग से पेंटिंग को वास्तविक्ता से अलग बना दिया इस सित्र की सरंकला में कुछ नकलें ऐसी हैं जिन्होंने हिंदु अन्याईयों की भावनाओं को नुकसान पहुचाया और चोट पहुचाया है अंतिम लेकिन कम से कम नहीं M.F. Hussain की टॉप 10 पेंटिंग की आगरे पेंटिंग है दसिक्त सील इस पेंटिंग को हुसेन ने क्योबिस्ट आधुनिक सैली में चित्रित किया है दसिक्त सील में कलाकार ने प्राचीन भारती लगुचित्र, मूर्तियां, निर्त और लोक कला को दर्साया है या उन पेंटिंग में से एक है जिनने उनके जीवन के आखरी दौर में निलाम किया गया जो की 3.7 करोड में बेची गई दोस्तो अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, कमेंट करें और इसको सेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राब करना ना वोलें